हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनल आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक हाइडरेटिंग मास्क येस गाइज आज हम एक हाइडरेटिंग मास्क बनाएंगे इस समर में हमें हमारी स्किन को हाइडरेट रखना चाहिए तो फ्रेंड्स इस रेमेडी के लिए कुछ अलग से नहीं लेना पड़ेगा और जो भी इंक्रिडियन मैं यहाँ पे यूज करूंगी यह सारे स्किन को सूट करेगा हम यहाँ पे सारे हरवाल चीजे यूज कर रहे हैं और इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता यह तो सबको पता ही है तो फ्रेंड्स इ एक बार जरूर अपद्धाई करें अपकी संटेन को रिमूब करेंगा अपकी डलनेस को दूर करेगा सब्सक्राइड और distribution को अपकिस की के लिए मैं एक कुमबर का लिया आपने देखा वीडियो में पहले ही और उसको मैंने कदुगश कर अब देख सकते हैँ कददुकश करके मैं total ही एक बावल में add कर लिया है आपको बुद्धा फेकना नहीं है और only juice नहीं लेना है आपको total cucumber जो अपने कददुकश किया होगा उसको ही लेना है आप देख सकते हैं मैं यहापे दिखा रही हूँ और नेक्स्ट इंग्रेडियन मैंने यहाँ पे लिया हुआ है टमाटो का जूस टमाटो को भी उसी तरह आपको पीस लेना है सिर्फ जूस नहीं उसकी पल्प भी हमें चाहिए इस रेमेडी के लिए और तीसरा जो हमारा इंग्रेडियन्ट है वो है बेसन बेसन यानिकी ग्रा और पास में जो बैल आइकन है उसे भी प्रस कर दिजिए इससे मेरी आने वाली हर वीडियो आप देख पाएंगे तो इस रेमेडी को बनाने के लिए मैंने लिया है एक क्लेन बाउल और उसमें एड़ किया है मैंने एक चम्मच ग्राम फ्लॉर यानि की बेसन आप देख सकत है इसको मैं डालूँगी एक से दो चम्मच अब देख सकते हैं और फिर मैं इन सब को मिक्स कर लूँगी ताकि एक अच्छा सा मास्क बन जाए आप देख सकते हैं मैं इन सब को मिक्स कर रही हूं यह जो मास्क है यह अपके स्कीन को स्मूध बनाएगा और इस जमर में स्प प्लेक्शन को भी इंप्रूब करने में काफी एफेक्टिव है तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यह पैक बिल्कुल रेडी है अब मैं इसको करूंगी एपलाए और यह पैक इस रनी कंसिस्टेंसी में ही बनेगा अब देख सकते हैं यह निकल रहा है आपको इसको नहाने से पहले ही लगा लेना है और फिर इसको लगा कर नहा लेना है और यह बिल्कुल ड्राइ नहीं होगा इसको ऐसे दस मिनिट तो कैसे छोड़ देना है फेस पे ड्राइ हो या ना हो और दस मिनिट के बाद ही इसको वाश कर लेना है नॉर्माल वाटर से अब दिख सकते हैं मैं मैं पर कैसे पैक को लगा रही हूं यह पैक आपके सकीन के संट हैन। को रिमोग करे अपके पिंपल को आने से रोखेगा, क्यींकि आपकी सकीन को भूढ़ा हैड्रेट रखेगा और इस पैक को लगा कर मैं दस मिनिट तक ऐसे छोड़ दूँगी और 10 मिनिट के बाद इसको मैं नॉर्मल वाटर से वाश कर लूँगी तो फ्रेंड्स इस रेमिडी को आप हपते में दो से तीन बार यूज़ कर सकते हैं इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है आप देख सकते हैं मेरा हैं जो ग्लो कर रहा ह I hope guys वीडियो आप सबको पसंद आया हो और आपके लिए helpful लो तो like करिए share करिए and subscribe करना बिलकुल मत बुलिए मैं फिर मिलते हूँ आप से एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए bye bye झाल